यूपी में अफसरों पर एक्शन, अखिलेश के घर बवंडर। ट्रांसफर पोस्टिंग से बुरी तरह घबराए Akhilesh Yadav. दस सीटों पर उपचुनाव से पहले डूब गई सपा की नैया।
ये सद्भावना वाले लोग हैं, यानी सद्भावना। अब इनके लिए सद्भावना ट्रेन चलाएंगे, इनके लिए बुलेट ट्रेन चलेगी, चिंता मत करो। और बस बुलेट ट्रेन की तैयारी की जा रही है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं nmf news, मैं आपके साथ शबनम। विधानसभा में खड़े होकर सीएम योगी ने अपराधियों पर बुलडोजर की जगह बुलेट ट्रेन चलाने की चेतावनी दी थी, याद तो होगा ही। लेकिन सीएम योगी की इस बुलेट ट्रेन की चपेट में अब अपराधी तो आए ही हैं, वो लापरवाह अफसर अधिकारी भी आ गए हैं जिनकी वजह से लोकसभा चुनाव में बीजेपी को नुकसान उठाना पड़ा, जिनकी शिकायत सीएम योगी को हार पर मंथन बैठक में मिली। शिकायत करने वाला भी कोई और नहीं बल्कि सहयोगी दलों के नेता संजय निषाद, राजभर के नेताओं के साथ साथ बीजेपी के बड़े बड़े नेता मंत्री थे। तो ऐसे में बिना देरी करते हुए सीएम योगी लापरवाह अधिकारी अफसरों को नापना शुरू कर चुके हैं। यूपी में सीएम योगी बड़े लेवल पर बदलाव कर रहे हैं, बदलावों की लिस्ट आगे बढ़ा रहे हैं, लेकिन इसमें भी योगी सरकार को घेरने के लिए अफवाह गैंग एक्टिव हो गई है। हिंदू मुस्लिम यादव कार्ड खेल दिया है। Akhilesh Yadav सबसे पहले रोना रोते हुए मैदान में कूद पड़े हैं, बौखलाते हुए तुरंत ट्वीट कर दिया और योगी सरकार पर तंज कसते हुए लिखा, जब उपचुनावों में भी भाजपा को हराने के लिए जनता फील्ड में उतर चुकी है तो भाजपा कुछ अधिकारियों को हटाने का कितना भी शासकीय प्रशासकीय नाटक कर ले, कोई उनको पराजय से रोक नहीं सकता। देखना यह भी है कि इनकी जगह जो अफसर आएंगे उनकी निष्पक्षता पर मोहर कौन लगाएगा। तो Akhilesh Yadav अफसरों के तबादले पर इस कदर चिढ़ गए हैं जैसे योगी ने फैसला लेकर उनकी जमीन हिला दी हो। अब क्यों Akhilesh Yadav को इतनी मिर्ची लगी हुई है, तो चलिए ये भी बता देते हैं। दरअसल दस सीटों पर उपचुनाव होने हैं और अब तक सपा के दो नेता रेप केस में सलाखों के पीछे पहुंच चुके हैं। सबसे बड़ी बात तो ये वो सीटें हैं जहां बीजेपी और सपा के बीच नाक की लड़ाई शुरू हो गई है। सबसे अहम है फैजाबाद की मिल्कीपुर सीट, यानी कि अयोध्यागढ़, जो ऐसी जगह है जहां सपा को हराने के लिए बीजेपी खुद योगी आदित्यनाथ मोर्चा संभाल कर मैदान में उतर चुके हैं। और तो और सीएम योगी ने उन पुलिस अफसरों पर भी एक्शन लिया है जो पीड़ितों को इंसाफ दिलाने के बजाय मामले में ढील बरत रहे थे। यही बात Akhilesh Yadav हजम नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी तरफ कुछ मीडिया ग्रुप्स में भी खबरें फैलाई जा रही हैं कि सीएम योगी ने मुरादाबाद में एस डी ओ को छोड़कर किसी भी जिले में जिलाधिकारी, police commissioner, A S P, S S P, C D O, C M O सहित फील्ड से जुड़े अन्य महत्वपूर्ण पदों पर एक भी मुस्लिम और यादव अफसरों को पोस्टेड नहीं किया है। Akhilesh Yadav के तंज पर पलटवार करते हुए अब बीजेपी प्रवक्ता RakeshTripathi ने भी तंज कसा और पलटवार करते हुए कहा, Akhilesh Yadav मिथ्या प्रलाप कर रहे हैं। अधिकारियों, अपराधियों, माफियाओं की जाति और धर्म देखना सपा और बसपा की नीति और रीति रही है। बीजेपी और हमारी सरकार ये काम नहीं करती। हमारी सरकार मेरिट और योग्यता देखती है। जहां तक अधिकारियों को स्थानांतरण करने की बात है तो फिर रूटीन का काम है। सरकार अपनी आवश्यकता अनुसार तबादले करती है। Akhilesh Yadav व्यर्थ के आरोप लगा रहे हैं। बेहतर यह है कि वो कार्यकर्ताओं के बीच जाएं और लोगों से संवाद करें। बीजेपी उपचुनाव के लिए अपनी तैयारी कर रही है। सीएम और दोनों डिप्टी सीएम समेत पूरी कैबिनेट जनता और पार्टी कार्यकर्ताओं से संवाद कर सभी दस सीटों पर एनडीए की जीत सुनिश्चित करने में जुटी हुई है। तो बीजेपी के पलटवार ने अब Akhilesh Yadav और उनके बड़बोले नेताओं की एक झटके में बोलती बंद कर दी है, क्योंकि बीजेपी ने साफ शब्दों में बता दिया है कि कार्रवाई कैसे और किस पर की जा रही है, क्योंकि सीएम योगी उपचुनाव में कोई भी लापरवाही बर्दाश्त करने के मूड में नहीं है, ना ही वो चुनावों में कोई धांधली बर्दाश्त करने के मूड में है। इसलिए वो तेजी से बदलाव कर रहे हैं। वो भी बीते दिनों लोकसभा में हार वाली सीटों पर सीएम योगी ने बैठक की, जिसमें निकलकर सामने आया कि कुछ अफसरों की मनमानी, भ्रष्टाचार की वजह से यूपी में बीजेपी को नुकसान उठाना पड़ा है। तो ये आरोप बीजेपी के बड़े बड़े नेताओं ने लगाए, जिसके बाद सीएम योगी ने सख्ती दिखाई। और बड़ी बात तो यह है कि अगर बदलाव हो भी रहे हैं तो क्यों Akhilesh Yadav को इतनी बेचैनी है? क्या Akhilesh Yadav को वाकई तबादले से फर्क पड़ेगा? क्या वाकई इन तबादलों के बाद Akhilesh Yadav अपनी सीटों से हार जाएंगे? क्या सपा को उपचुनाव में नुकसान उठाना पड़ेगा? खैर, अब यूपी में उपचुनाव के लिए मुकाबला काफी दिलचस्प हो गया है। अब देखना यह होगा कि सपा बाजी मारती है या सीएम योगी कामयाबी पाते हैं। तो फिलहाल इस खबर पर आपकी राय क्या हमें कमेंट कर जरूर बताएं।